अब हम ज़रूरी औजारों और सामान के साथ तैयार है। हम Dustbin बनाना शुरू करते हैं। पहला चरण, लकड़ी की वह हिस्सा चुनिए जिसमें गांठें व कंपन न हो। लकड़ी के टुकड़े को लोहे के फूटा से नापे और एक सीधी रेखा खींचकर निशान बनाए। लकड़ी के टुकड़े को बेंच टॉप से सहारा दे और हाथ वाली आरी से निशान वाले लाइन पर सीधे काटे ताकि एक वर्ग बन जाए। दूसरा चरण, डिज़ाइन के अनुसार Dustbin ऊपर से चौड़ा और नीचे सकरा होना चाहिए। डिज़ाइन के अनुसार उसको नापे और निशान लगाए। टुकड़ों पर लाइन खींचने व निशान बनाने के लिए लोहे का फूटा व पेंसिल का प्रयोग करें। इससे Dustbin की एक तरफ़ की दीवार तैयार हो जाएगी। इसके बाद एक बार फिर लगाए गए निशानों पर गौर करें। आरी से काटने के लिए टुकड़े पर चौफुटा की मदद से ऊपर से नीचे तक एक रेखा और खींचे। कटिंग लाइन सही जगह पर खींचने के बाद साइड के अनुसार टुकड़े को काटे। जिस टुकड़े पर काम हो रहा है, उसे बेंच टॉप के सहारे रखें और हाथ वाली आरी से चिन्हित लाइन पर कटिंग शुरू करें। उसके बाद लकड़ी के टुकड़े को बेंच के सहारे रखें। बड़े रंदे से चपटे किनारों को चिकना करें। सभी अधूरे किनारों को समतल करें। किनारे की सही लंबाई चौड़ाई नापने के लिए फिर से चौफुटे का इस्तेमाल करें और ज़रूरत के हिसाब से उनको सही आकार प्रदान करें। इसी प्रकार पिछला हिस्सा बनाएँ। पिछला हिस्सा भी पूरी तरह अगले हिस्से की तरह ही बनेगा। दोनों टुकड़े एक दूसरे के दर्पण की तरह होने चाहिए। बस पिछले हिस्से की मोटाई थोड़ी कम हो जाएगी। ध्यान रखें, जब ये दोनों हिस्से जोड़े जाएँगे तो जो अगले व पिछले हिस्से आपने काटे थे, उनमें अंदर से पूरी तरह फिट हो जाएँगे। अब आपके Dustbin के अगले व पिछले हिस्से तैयार है। अब दोनों हिस्सों के मुख्य भाग पर पेंसिल से निशान लगाएँ। तीसरा चरण, अब पिछले हिस्से को अगले हिस्से से 90 अंश पर जोड़ने के लिए उसके नीचे व किनारों पर गोंद लगाइए।
पिछले हिस्से को अगले हिस्से के बाहरी किनारे से जोड़ना चाहिए। अगले हिस्से के दोनों किनारों पर थोड़ी जगह छोड़कर कीले ठोके। इसी तरह शेष बचे अगले पिछले हिस्सों को भी जोड़ दे। जहाँ पर ज़्यादा गोंद लग गई हो और बाहर निकल आई हो, उसे पोंछ दे। जुड़े हुए हिस्से ऊपर से नीचे तक पूर्ण वर्गाकार आकार में होना चाहिए। चौथा चरण, Dustbin को उल्टा कर दे और उसके आधार किनारों को रंदे से चिकना करे। जुड़े हिस्सों को बाहरी किनारे से आधार बनाने के लिए फिर नपाई करें। लोहे के फुटे की मदद से आधार लकड़ी के टुकड़े पर लाइन खींचकर निशान लगाए। फिर उसे बेंच टॉप के सहारे रखें। हाथ वाली आरी से बची लकड़ी से आधार हिस्सा काट ले। चौफुटे से सतह नापे, फिर इसे बेंच पर रखें और किनारों को समतल करके ताकि वे पूरी तरह बराबर लगे। चौफुटे से आधार हिस्से को फिर से जाँच करें, वह पूरी तरह सही है कि नहीं। पांचवा चरण, अब आधार टुकड़े को जोड़े। आधार टुकड़े को Dustbin के आधार पर इस तरह रखें कि सभी चारों साइड एक सीध में आ जाए। सभी किनारों पर गोंद लगाइए व आधार टुकड़े से जोड़ दे। यहाँ कील भी ठोक सकते हैं।
सूखे कपड़े से बाहर निकली गोंद को साफ़ कर दे। जो लकड़ी के हिस्से किनारों से ज़्यादा दिख रहे हो, उसे रंदे से चिकना व बराबर कर दे। फिर गोंद को पूरी तरह सूख जाने दे। छठवां चरण, जब dustbin तैयार हो जाए तो फिर उसमें हथौड़ी से कील ठोक दे। पूरी सतह को चिकना करना आखिरी काम होगा। रेगमाल की मदद से सभी हिस्सों की सतह को चिकना कर दे। दरार व छेदों में सतह व किनारों से बरूदा और गोंद का मिश्रण भर दे और उसे सूखने दे। उसके बाद इच्छानुसार dustbin में पॉलिश या पेंट कर दे। लकड़ी के इस dustbin को किसी भी कमरे में सजाकर रखा जा सकता है। इस प्रैक्टिकल गाइड का प्रयोग करके एक dustbin स्वयं अपने हाथों से बनाएँ। यहाँ संक्षेप में फिर से उन प्रमुख चरणों के बारे में बताया जा रहा है, जिनका पालन इस काम को करने में आवश्यक है। पहला, लकड़ी के टुकड़े को वर्गाकार बनाना। दूसरा, साइज़ के अनुसार पैनल पर निशान लगाना व कटिंग करना। तीसरा, गोंद का प्रयोग व सभी पैनलों को एक साथ जोड़ना। चौथा, dustbin के आधार के लिए एक आधार टुकड़ा काटना। पांचवा, गोंद का प्रयोग और आधार बनाना। छठवां, अंतिम रूप प्रदान करना।